जनपद में गुरुवार को सावन पर्व पर मंदिरों की ड्रोन कैमरे से सुरक्षा वस्था की निगरानी की जाएगी जिसके संबंद में स्पी सिटे कृष्ण कुमार विश्णोई नहीं बताया कि सावन पर्व पर सभी मंदिरों में श्रधालूओं की भीर ज्यादा होती है जिसको देखते हुए जारखंडी मंदिर, मुक्तिश्वेनाथ मंदिर, गुरेकनाथ मंदिर पर पुलिस कर्मियों की ड्यूटी लगाए जाएगी जिससे की किसी श्रधालूओं को किसी भी तरहा की समस्याओं का सामना ना करना पड़े और आराम से सभी लोग दर्शन वा अगवान शेव को जल चड़ा पाएं इसके अलावा मंदिरों की ड्रोन से निग्रानी की जाएगी जिससे की अराजक तत्तों पर नजर रखी जा सके मंदिरों पर एम्बुलेंस और फाइर विवाग की गाड़िया रहेंगी जिससे की अगर किसी सद्धालूग की तबयत ख सद्धालूओं में काफी संख्या में भीड़ों मडने की आशंका है इसी के मद्दे नजर जन्पत गौरपपुर में धारखंडी मंदिर, मुक्तेशवर मंदिर, गौरपनात मंदिर इसके अलावा अन्य मंदिरों पर भी सद्धालू आराम से अपना तरसन कर पाएं इसके सद्धालू के लिए परयात को पुलिसबल तेनात किया जाएगा एं पुलिसबल के साथ साथ ड्रोन एवं अन्य उपकरणों से भी सुरुक्सा रखी जाएगी ताकि इस सर्दालों को किसी परकार की कोई परिशानी ना हो एवं साथ में फायर एं अम्बुलेंस तरह की झाल